Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Today24 News. मैं हूं आपके साथ सपना मद्देसिया। आज दशहरा है। ये पर्व है रावण पर भगवान राम के विजय का। पौराणिक पात्रों में रावण को सबसे सशक्त खलनायक माना जाता है। एक तबका वो भी है जो रावण को नायक की तरह देखता है, लेकिन हकीकत यह है कि रावण में कई खूबियां भले ही थी, मगर उसका मूल स्वभाव राक्षसों का ही था। रावण ने अच्छे काम भी किए थे, उसके कुछ सपने भी थे जो वो पूरा करना चाहता था, लेकिन वास्तव में रावण बुरा ही था, इसलिए उसका अंत हुआ। आइए हम आपको रावण से जुड़ी कुछ खास बातें बताते हैं। रावण के माता पिता का नाम कैकसी और विश्वशर्वा था। रावण 10 मुख या दशानन के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार रावण राक्षसों का राजा था, जिसके 10 सिर और 20 हाथ थे। रावण के 6 भाई और 2 बहनें थीं, जिनके नाम भगवान कुबेर, विभीषण, कुंभकर्ण, राजा कारा, राजा अहिरावण, कुंभिनी और शूर्पणखा था। अक्सर सुना होगा कि रावण के 10 सिर थे, या आपने रामायण में भी देखा होगा कि रावण के 10 सिर हैं, इसलिए उन्हें दशानन कहा जाता था। लेकिन वास्तव में रावण के 10 सिर नहीं थे, वो 10 सिर होने का भ्रम पैदा कर देता था। रावण को इतिहास का सबसे बड़ा बुद्धिमान ब्राह्मण माना जाता है। कहा जाता है रावण एक बार किसी भी चीज को पढ़ने के बाद हमेशा के लिए उसको याद रख लेता था, फिर चाहे वो कितना भी कठिन क्यों न हो। आप सबने लाल किताब के बारे में तो जरूर सुना होगा। इस किताब की रचना भी रावण द्वारा ही किया गया था और लाल किताब को मूल रूप से अरुण संहिता के नाम से ही जाना जाता है। क्या आप जानते हैं रावण संगीत कला में भी महारथी था? इसका प्रमाण माता सरस्वती के हाथ में स्थित रुद्र वीणा है, जिसका निर्माण रावण ने अपने सरभुजा और धमनियों से ही किया था। रावण रुद्र वीणा बजाने में पारंगत था। रावण को रावण का नाम भगवान शिव ने ही दिया था और रावण नाम का अर्थ होता है तेज तेज दहाड़ना। रावण सर्वशक्तिशाली भी था, जिसका प्रमाण इसी बात से लगता है कि रावण तीनों लोकों का स्वामी था। उसने इंद्रलोक ही नहीं बल्कि भूलोक के कुछ हिस्सों में असुरों की ताकत से उन पर कब्जा करा था। रावण सदैव ही वीर योद्धा की तरह अपने सेना की अगुवाई किया करता था और बहुत से युद्ध उसने बिना अपने शौर्य के दम पर जीते थे। यहाँ तक कि रावण ने यमपुरी जाकर यमराज को युद्ध के लिए ललकारा था और उन्हें हराया भी था और नर्क में सजा पा रहे जीव आत्मा को यमलोक से मुक्त कराया और उन्हें अपनी सेना में भर्ती करवाया था। माना जाता है जब उसके पुत्र मेघनाथ का जन्म हुआ था तो उसने सभी ग्रह को 11वें स्थान पर रहने के लिए कहा था ताकि उसके पुत्र को अमरता मिल सके। लेकिन शनि महाराज 11वें स्थान की जगह 12वें स्थान पर जाकर विराजमान हुए। रावण इस घटना से इतना क्रोधित हुआ कि उसने शनिदेव पर ही आक्रमण कर दिया और कहा जाता है कुछ अवधि के लिए रावण ने शनि महाराज को अपना बंदी भी बना लिया था। रावण एक आदर्श भाई और आदर्श पति भी था।
क्योंकि उसने अपनी बहन शूर्पणखा का अपमान का बदला लेने के लिए वो कदम उठाया जो आगे चलकर उसके विनाश का कारण बना। और वहीं दूसरी तरफ अपने पत्नी को बचाने के लिए वह उस यज्ञ से उठा जिसे वह भगवान श्री राम की पूरी सेना को तबाह कर सकता था। इसके अलावा जब कुंभकर्ण को ब्रह्मा जी ने हमेशा के लिए नींद में रहने का वरदान दिया था तो रावण ने तपस्या करके उसकी अवधि को 6 महीने करवा दिया था, जिसे पता चलता है कि रावण अपने भाई बहनों और पत्नी की कितनी फिक्र करता था। रावण और कुंभकर्ण वास्तव में भगवान विष्णु के द्वारपाल जय और विजय थे, जिनको एक ऋषि से मिले श्राप के कारण राक्षस कुल में जन्म लेना पड़ा था। रावण चाहता था कि उसके महल में सोने की सुगंध आए और मदिरा की दुर्गंध समाप्त हो जाए, और साथ ही वह स्वर्ग तक सीढ़ियां भी बनाना चाहता था और समुद्र के खारे पानी को मीठा पानी के रूप में बनाना चाहता था। रावण ने अपने जीवन काल में लगभग अपनी सभी इच्छाएं पूरी करी, लेकिन रावण की कुछ इच्छाएं अधूरी भी रह गई थी। तो ये थी रावण की कुछ रोचक बातें जो शायद ही आपको पता होगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही और महत्वपूर्ण खबरों के लिए आप देखते रहें Today24 news.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.